भारतिय जन्ता पार्टी के राश्ट्रिय महामंत्री और पश्चिम मंगाल के प्रभारी श्री किलाश विजेवर्गी जी हमारे सह प्रभारी चुनाओ के और आईटी सेल के इंचार श्री अमित मालविय जी हमारे सहप्रभारी और वरिश्त रहोगी और राष्ट्रिय मन्त्री सम्मानिय अर्विन मेनन जी हमारे युवा मोर्चा काल के हमारे बहुत फ्रिये साथी और जो प्रेस के साथ बहुत जुड़े रहते हैं ऐसे हमारे शौमिक भटाचारिय जी, हमारे वरिश सहयोगी गन, सम्मानित मंच और यहां उपस्थित हमारे सभी साथी गन और मीडिया के प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रोनिक मीडिया के मेरे साथी आज मुझे बहुत ही खुशी भी हो रही है और भारतिय जन्ता पार्टी चुनाओ के क्रम में जिस तरीके से आगे बढ़ते हुए बंगाल की प्रबुद जन्ता उनका सहयोग लेते हुए आगे बढ़ने का निश्चे किया है उस क्रम में आज एक कदम उठाते हुए लुखो सोनार बांगला इस लक्ष को ले करके हम चले और इसकी शुरुआत आज जब हम कर रहे हैं तो लुखो सोनार बांगला को हमने अगर याद करना है तो हमको वो बंगल की संस्कृती जो हम सुनते रहें कि वोट बंगल ठिंक्स टुड़े इंडिया ठिंक्स टुमॉरो ये जो इसका गौरव में इतिहास रहा है जिसमें स्वामी विवेकानन जी रविंद्र नाथ ठाकुर जी बमकिंचन चैटर जी जी नेता जी सुभाष शंद्र बोस श्यामा प्रशाद मुकर जी ईश्वर चंद विद्या सागर इन सब लोगों का जो कॉंट्रिबूशन रहा है उस कॉंट्रिबूशन को समावेश करते हुए सोनार बांगला कैसे बनाय जा सकता है इस बात का प्रयास हम करने का काम कर रहे हैं और इसलिए अगर हम महिला शक्ती की बात भी करें तो हमारे सुतंतिता सेनानी कल्पना दत्ता कल्यानी दास जी इनको भी याद करना हमारी जिम्मेवारी बन जाती है अगर हम सोनार बांगला की बात करें और इस कैमपेन की बात करें तो हमारी कोशिश है कि बंगाल की जनता ये सोनार बांगला बनाने में किस तरीके से योगदान कर सकती है क्या उसकी आशाएं हैं क्या उसकी आकांगशाएं उसको हम समावेश करना चाहेंगे और हम हमेशा ये मानते हैं कि सारी बुद्धी सिर्फ हमारे पास है ऐसा नहीं है बंगाल की प्रबुद जनता जानती है कि किस तरीके से सोनार बंगला बन सकता है इसलिए उनको समावेश करना उनको साथ में जोड़ना और उनके विचारों को उनके सुझाओं को साथ लेके चलना ये हम लोगों ने तैय किया है इसी कारे को लेते हुए लगबग दो करोड से जादा हम सुझाओं लेने वाले हैं एक व्यापक सुझाओ लेने वाले हैं दो करोड से जादा और उसी तरीके से विभिन स्तरों पर लोगों का सयोग मिले सुझाओ मिले इसको हम करने वाले हैं और इसके लिए ये जो आप सुझाओ की पेटी देख रहे हैं इस सजेशन बॉक्स एप्रॉक्सिमेटली 30,000 सजेश हमारे जो 294 विदान सभाएं हैं सभी विदान सभाओं में लगभग 100 पेटियां सुझाओ की पेटियां रक्षी जाएंगे 50 पेटियां ले करके हमारे घरघर हमारे कारे करता जाएंगे और 50 हम स्ट्रटेजिक स्थानों पर रखने वाले हैं prominent स्थानों पर रखने वाले हैं प्रमुक्ष स्थानों पर रखने वाले हैं ताकि हम उसका उनका suggestion ले सकें और उसको हम उस तरीके से आगे बढ़ाएंगे उसी तरीके से आज मैं LED रत का भी श्री गनेश करने वाला हूँ ऐसी LED रत लगबग 294 हर विधान सभा के लिए एक रत की विवस्था की गई है जिसमें हम डिजिटली सुझाओ दिया जा सकें इसकी विवस्था भी करेंगे और साथ ही साथ हमारा एक मिस्ट कॉल नंबर होगा 9727294294 ये इस मॉबाइल पर हम मिस्ट कॉल करके हम सजेशन अपने दे सकते हैं यही नंबर वाटसैप के तरीके से इस्तमाल हो सकता है और हम वाटसैप संदेश दे सकते हैं तो की हमारे को लोगों का सुझाओ मिल सकें और इसी तरीके से www.locosunarbangla.com इसमें हम अपना सुझाओ दे सकते हैं इस तरीके की डिजिटली विवस्था भी हम लोगों ने की है मित्रों ये कैमपेंग तीन मार्च से लेकर के बीस मार्च तक हर विधान सभा में ये कवर करेगा और हमारी सुझाओ की पेटियां ये तीन मार्च से बीस मार्च को और बीस मार्च को हम इसको पूरा करने वाले हैं जिस बात को प्रदान मंत्री जी ने कहा असोल परिवर्तन उस असोल परिवर्तन के लिए सोनार बांगला का सपना कैसे पूरा किया जा सकता है इसको हम प्रियासरत रहेंगे यही नहीं जब हम असोल परिवर्तन की बात करते हैं तो आयूशमान भारत को हम लागू करेंगे और चार करोर सिक्स, सेवंटी, सिक्सी सेवन लाग पीपल who are entitled to be covered under आयूशमान भारत and getting a facility of five lakh rupees health cover every year इसकी भी हम व्यवस्ता करेंगे जब हम आयूशमान भारत की बात करते हैं तो साथ ही साथ प्रधान मंतरी किसान सम्मान निदी लगवग देश में 10 करोड किसान है 73 लाग के आसमास किसान बंगाल में है प्रधान मंतरी किसान सम्मान निदी की 6 किष्टे 7 किष्टे देज दी जा चुकी है लेकिन बंगाल का किसान इससे वंचित रहा है प्रधान मंतरी जी ने कहा है कि हम पिछली किष्ट भी देंगे और साथ ही साथ जब सरकार हमारी आएगी तो प्रधान मंतरी किसान सम्मान निदी बंगाल की धर्ती पर लागू होगा और 73 लाग किसानों को इसका लाब मिलने वाला यानि पुरानी किष्टे भी और पुरानी किष्टे अगर साथ जोड ले तो 14,000 रुपे की एक एक किसान को पुरानी पेमिंट होगी और आगे चल करके उसको हम जोडेंगे इस तरीके से हम काम करने वाले है उसी तरीके से प्रदान मंत्री फसल भीमा योजना को और व्यापक बनाएंगे उसी तरीके से सेवन्थ पे कमिशन को यहां सेवन्थ पे कमिशन को लागू करेंगे ताकि हमारे इंपलॉई भाई जो उससे वंचित रह गये हैं वो सेवन्थ पे कमिशन का भी लाब उठा सकें और बंगाल में एक नई संस्कृती हम देने वाले हैं नो कट मनी नो कट मनी भरष्टा चार मुक्ष विकास युक्ष बंगाल हम देने वाले हैं और उसी तरीके से refugee welfare के schemes को हम launch करेंगे विशेश करके मतवा समाज और नमो शूद्र हमारे जो समाज है उनके लिए हम health के लिए पुश देंगे education के लिए पुश देंगे graduate और post graduate के लिए हम scholarship की विवस्ता करेंगे और इसी तरीके से बंगाल जो हमेशा एक अच्छे विचारों के लिए जाना गया है दुरुभाग्य से यहाँ नकसलिजम भी पनपा उस नकसलिजम को समाप्त करने के लिए हर प्रयास को हम पूरा करेंगे यह भी हम आपको बताना चाहते है बंगाल जो आज भरष्टाचार के दिश्टी से हम सब के सामने कई तरह की चर्चाएं आई है उसको हम भरष्टाचार मुक्त रखेंगे और उस भरष्टाचार मुक्त का हम वातावन बनाएंगे उसी तरीके से यह जो इलीगल कोल माइनिंग हो रही है इसको भी हम रोकेंगे इसी तरीके से ये syndicate sanskriti को भी हम रोकेंगे और उसी तरीके से हम global market में local product को पहुँचाने का प्रयास करेंगे global market में local product पहुँचे बंगाल का अपना हुनर जिसको हम आजादी के पहले से जानते थे आज वो सारे का सारा हुनर उसको कुंठित कर दिया गया उसको समाप करने की कोशिश की गई है हम उस बंगाल के हुनर को फिर से वापस सापित करेंगे और global market प्रोडूर की विवस्ता करेंगे for local products इसको भी हम ध्यान में रखेंगे मित्रों जहां तक बंगाल के culture का सवाल है we are all emotionally involved बंगाल का culture एक संस्कृती जिसने देश दुनिया को एक एक नई ताजी हवा दी जब मैं विवेकानन जी की बात करता हूँ जब मैं रविंद्रनाथ ठाकुर जी की बात करता हूँ जब मैं बंबगिन चैटर जी की बात करता हूँ जब मैं इंशोचंद विद्या सागर जी की बात करता हूँ ये सब लोग ऐसे थे शामा प्रशाद मुखर जी की बात करता हूँ ये सब ऐसे थे जिन्होंने बंगाल की धर्ती से जरूर जन्म लिया हो लेकिन उन्होंने देश को दिशा दी संस्कृति को दिशा दी वातावरन दुश्रित नहीं करूंगा लेकिन अगले भाशनों में मैं बताऊंगा जब मैं पौरी वॉर्तन यात्रा की समाप्ती पर जाऊंगा तो मैं वहाँ चर्चा करूंगा कि ये संस्कृती थी बंगाल की और संस्कृती को कहा लाकर के खड़ा कर दिया आज किस मोड पर लाकर के खड़ा कर दिया मित्रो इसको रिवाइव करना हमारी जिम्मेवारी है और उसके लिए हम प्रयासरत होंगे ये हम आपको ज़रूर कहना चाहते है उसी तरीके से अगर हम बात करें किसानों की, आज ये धर्ती यहां की जो इसकी उरवरता है, जो इसकी कैपसिटी है, उसका उप्योग नहीं हो रहा है। जितनी धरती हमारी एलूबियल है उतना ही इसकी यील्ड होनी चाहिए वो यील्ड नहीं हो रही है जितना इसका irrigated land होना चाहिए वो नहीं है और जो किसानों को इसकी कीमत मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है प्रश्टा चार मुक्त विकास योग बंगाल बनाएंगे जेपी नड़ा ने का इसके साथ ही लॉंच किया सुनार बंगला कैम्पेन को जेपी नड़ा ने सुझाव मांगे गए हैं घोशना पत्र को लेके ये का है कि पूरे बंगाल से हम सुझाव लेंगे तीस हजार बॉक्स लगाएंगे 294 विदानसभाओं में किस तरीके से अपने काम को प्रचारत प्रसारत करेंगे और विकास की बात करेंगे इन तमाम बातों की जानकारी जेपी नड़ा की तरफ से दी गई